हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। आज मैं बताने वाला हूं आपको मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा MVPP की क्या कट ऑफ रही है लास्ट ईयर। ये लास्ट ईयर का रिजल्ट है मेरे पास जो 23/5/2023 को रिलीज हुआ था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें हम नीचे की तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पर MVPP result 2022-23 दिखेगा। आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको कैटेगरी है जनरल, मार्क्स हैं 186, परसेंटेज है 93। 93 मीन्स 200 मार्क्स का पेपर हुआ है फाइनल और परसेंटेज 93 आई है 186 मार्क्स के, रैंक 1 रही है। देखिए 93 आ गए तो रैंक 1 आई है। अब देखते हैं नीचे कितने बच्चों को इन्होंने लिया है जनरल के रूप में। ये सभी जनरल कैंडिडेट्स हैं, इनके नाम और सीरियल नंबर और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर दी गई है। देखिए 93 से अब 81, 85। अब यहाँ देखिए ये जो बच्चा है ये EWS category में है, लेकिन इसके मार्क्स अच्छे आने के कारण से उसे जनरल में रख दिया गया है। ठीक ऐसे ही ये भी जनरल ही चल रहे हैं। यहाँ पे एक SC, एक ST और एक OBC candidate है जिसके मार्क्स अच्छे आए हैं तो वो जनरल में ही गिना गया है। और नीचे आते हैं, ये है अभी जनरल ही चल रहा है। यहाँ पर ये भी जनरल कैंडिडेट्स हैं। जनरल कैंडिडेट्स की पूरी लिस्ट है यहाँ पर 327 तक हो गया, 374, 400 प्लस हो गया, 458, 468 और यहाँ देखिए ये है 491, 491। तो यहाँ तक सभी जनरल कैंडिडेट्स लिए गए हैं। तो परसेंटेज है 67, मार्क्स है 134, यानी 200 में से अगर 137 मार्क्स आ रहे हैं किसी जनरल कैंडिडेट के तो वह जनरल सीट ले सकता है। और किसी OBC और SC या ST किसी और कैटेगरी के कैंडिडेट के भी 134 नंबर यानी 67% नंबर आ गए तो भी वो इस एग्जाम को क्लियर कर सकता है। अब EWS category में देखते हैं कि कितने मार्क्स हैं। देखिए EWS में 119 वाला पहला विद्यार्थी है और उसके बाद जिसके 80 नंबर हैं यानी 40% नंबर हैं वह भी EWS में सेलेक्ट हो गया है, उसको भी स्कॉलरशिप के लिए पहुंच गया मार्क्स लेकर। अब OBC category की बात करते हैं। यहाँ पर EWS के 31 बच्चे थे, OBC यहाँ से 133 मार्क्स वाला OBC category का पहला विद्यार्थी है जो है दीक्षा। अब यहाँ OBC देखेंगे तो यहाँ पर नीचे चलते जाइए, चलते जाइए, चलते जाइए, OBC के भी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं, मार्क्स भी कम हो रहे हैं इनके। और फाइनली OBC का, OBC का जो है वो 97 वाला विद्यार्थी सबसे लास्ट है जिसके 48.5 परसेंट मार्क्स आए हैं। ये 200 में से मार्क्स हैं। अब एससी की बात करते हैं। एससी कैंडिडेट्स की लिस्ट है, ये एससी कैंडिडेट हो गए हमारे पास 156 लास्ट कैंडिडेट है जिसके 91 मार्क्स हैं, 45.5% मार्क्स। एसटी कैंडिडेट्स अब यहाँ से शुरू हो रहे हैं। 130 नंबर वाला पहला कैंडिडेट है, लास्ट में 70 मार्क्स वाला लास्ट बच्चा है जिसके 35% मार्क्स हैं, जिसकी रैंक 108 है एसटी के अंदर। आखिरी में आपको समराइज करूं तो जनरल कैंडिडेट के दो समय से 134 मार्क्स हैं और 67% वाला व्यक्ति सेलेक्ट हो गया है। ठीक ऐसे ई डब्ल्यू एस 80 मार्क्स के साथ 40% लेके सेलेक्ट हो गया। S C 91 marks 45.5% marks percentage लेके सेलेक्ट हो गया और एस टी 70 35% मार्क्स, 97 नंबर हैं ओबीसी के 48.5% मार्क्स। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि ये जो कैटेगरीज हैं, ये जो मार्क्स हैं, ये लास्ट ईयर के हैं, तो इस बार जो है इससे थोड़े ज़्यादा ही मार्क्स आपको लाने होंगे सेलेक्ट होने के लिए। उम्मीद है कि ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी और इम्पॉर्टेंट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.